नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सब को हमारे यूट्यूब चैनल विक्ट्री जान पर अपने जीवन को 11 दिनों में बदलो पावरफुल सक्सेस रूल फोर एवरिवन ये बुक आनेंद गिरी द्वारा लिखी गई है इससे पहले कि आप इस पुस्तों को पढ़ना शुरू करें किरिप्या एक नोटबुक और कलम ले और इसे अपने पास रखें आपसे अनुरोध है कि बिना किसी नोटबुक और पैन के पढ़ना शुरू ना करें जब तक आप सफलता के इन नियमों के माश्टर नहीं बन जाते तब तक इस पुस्तों को बार बार पढ़ें इस पुस्तों को अपने बिस्तर के पास और ई-बुक को किंडल और समार्टफोन में रखें अध्याय एक अपने विचारों को बदलें अपना जीवन बदलें क्यों कुछ लोग परसन हैं और अन्य लोग दुखी हैं और उदास हैं क्यों कुछ लोग अमीर और सफल हैं और वही कुछ गरीज और अभाव से भरा जीवन जीते हैं क्यों कुछ लोग मशूर और शक्तिशाली हैं और वही कुछ अन्य लोग सडक पर भी अग्यात हैं जहां वे बिना किसी शक्ति या पर सिद्धी के रहते हैं क्यों कुछ लोग स्वस्थ और तंदुरुस्थ हैं और अन्य बिमार और एय युग्ये हैं इन सबी स्वालों के एक समाने और एक ही जवाब है, जवाब है आपके विचार ही, आपके जीवन को दिशा देते हैं मुझे एक कहानी याद है, एक विकरेता बाजार में हिलियम गैस से भरे गुबारे बेच रहा था, कई रंगो और आकारों के गुबारे थे, सबी गुबारे लंबे धागे से बंदे थे, ताकि वे उपर से उपर उड़ते रहें एक छोटा लड़का विकरेता के पास आया और उससे पूछता है कि महोदै कौन सा रंग गुबारा सबसे उपर उड़ेगा, काला गुबारा, सफेद गुबारा या फिर लाल गुबारा विकरेता ने जवाब दिया, मेरे बच्चे, इससे कोई फर्ग नहीं पढ़ता कि गुबारा कौन से रंग का है, असल में माई ने ये रखता है कि इन गुबारों के बीतर क्या है, गुबारे हवा से भरे हुए होते हैं, जिसकी वज़े से वे उपर तक फूड़ते हैं, हम स त्रह की शिक्षा ले थी, यह मेतोपुरुण है कि हमारा मस्तिश के किस त्रह के विचारों से भरा हुआ है, इस से हमें अपने जीवन में उचाईया प्राप्त कर सकते हैं, और जीवन में सभी परकार की सफलता प्राप्त कर सकते हैं, आप अपना भागय स्वेह्म लिखते हैं आप अपनी खुशी और दर्द के लिए स्वैम जिम्मेदार हैं जो कुछ भी जब आपको मिला है यह वही है जिसे पानी की इच्छा आपने की थी आपका वर्तमान आपके पिछले विचारों से जुड़ा हुआ है आपने अपनी जिंदगी की कहानी खुद लिखिये कोई यदि आप अमीर बनना चाहते हैं तो आप अमीर बन जाएंगे यदि आप शक्तिशाली बनना चाहते हैं तो आप शक्तिशाली बन जाएंगे यदि आप स्वस्थ होना चाहते हैं तो आप स्वस्थ हो जाएंगे जो भी आप चाहते हैं आप उसे प्राप्त कर सकते हैं यह का सिधान्त है यह मानव दिमाग का सिधान्त है यह भगवान का सिधान्त है कोई भी इस सिधान्त को बदल नहीं सकता है यह मानव निर्मि सिधान्त नहीं है यह परकृति का सिधान्त है जो बहुत पहले मौजूद था मौजूद है और हमेशा मौजूद रहेगा यदि आप जीवन बदलना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको अपनी सोच प्रक्रिया बदलनी होगी, आपको हमेशा अपने विचारों से पूरी तरह अलग विचार करना होगा, मन में एक ही चीज को बार बार सोचने की बुरी आदत होती है हम अपने विचारों के निसार कारे करते हैं, हमारे कारे हमारी आदत बन जाते हैं, आदते हमारे चरित्र को बनाती है, चरित्र हमारे जीवन और भागय को बनाता है, अपने जीवन और भागय को बदलने के लिए आपको अपने विचारों पर पहले काम करना होगा, अच्छे विचार अच्छी भावना लाते हैं और अच्छे कारे करने के लिए प्रेरित करते हैं, अच्छे कारे अच्छी आदत बनाते हैं, अच्छी आदते आपके चरित्र को अच्छा बनाते हैं, चरित्र को हर जगे पूजा जाता है, यदि आपका चरित्र अच्छा है तो हर कोई आपको प्यार करता है, हर कोई आपकी प्रशंसा करता है, हर कोई आपका सम्मान करता है, अपने विचारों को बदलकर एक अच्छा चरित्र बनाए, एक अच्छा चरित्र आपके जीवन को अच्छा बना देगा, इतना आप अपने सचे दिमाग का उपयोग करते हैं, तब अगर आप अपने अवचेतन मन से आदेश कनुसार कारे करते हैं, तो आप अपनी पुरानी आदतों का दास बन जाते हैं, जो कुछ भी आप चाहते हैं, उसे प्राप्त करने के केवल दो तरीके हैं, सबसे पहले, अपने विचारों को बदलें, दूसरा, इसी अपने अवचे प्राप्त कर सकते हैं, अगर आपको शांती की जरूरत है, तो आप इसे अपने विचारों को बदलकर प्राप्त कर सकते हैं, यदि आपको शक्ति की अवशक्ता है, तो आप इसे अपने विचारों को बदलकर प्राप्त कर सकते हैं, मन की जड़ों से अपने विचारों को बद प्रमात्मा का सिधान्त है, यह उस प्रमात्मा का सिधान्त है, कोई भी इस सिधान्त को बदल नहीं सकता है, यह मानव निर्मिन सिधान्त नहीं है, यह प्रकर्ति का सिधान्त है, जो बहुत पहले मुझूद था, मुझूद है और मुझूद रहेगा, यदि आप अपना सार कारे करते हैं हमारी कारे हमारी आदत बन जाते हैं आदते हमारे चरित्र को बनाती है और चरित्र हमारे जीवन और भाग को बनाते हैं अपने जीवन और भाग को बनाते हैं अपने जीवन और भाग को बदलने के लिए आपको अपने विचारों पर काम करना होगा अच्छे विचार अच्छी भावना लाते हैं और अच्छे कारे करने के लिए प्रेरित करते हैं चरित्र को हर जगा पूला जाता है यदि आपका चरित्र अच्छा है तो हर कोई आप से प्यार करता है हर कोई आपकी प्रशंसा करता है हर कोई आपका सम्मान करता है अपने विचारों को आदेश के नुसार कारे करेंगे तो आप अपनी पुरानी आद्तों का दास बन जाते हैं जो कुछ भी आप चाहते हैं उसे प्राप्त करने केवल दो ही तरीके हैं सबसे पहले अपने विचारों को बदल ले दूसरा अपने अवचेतन मन पर तब तक पर भावित करें जब तक कि यह आदत बनना जाए आपके वखल अपने अवचेतन मन से उबढ़ते विचारों से पूरे दिन और रात घिरे रहते हैं हम सुबह उठते हैं और हमारे उठने से पहले हमारा मस्तिश्क उठ जाता है और आदेश देता है कि क्या करना है आपके वचेतन मस्तिश्क आपकी पुरानी आदतों को इकठा रखता है और आपको वही पुराने काम रोबोट की तरह सुबह से शाम तक करने के लिए प्रेरित करता है आपको मजबूर होकर अपने दिन चर्य का पालन करना पड़ता है जिसका कारण आपके पुराने विचारों पूरों में किये कारे है कैसे विचार करें यदि आपके विचार अच्छे हैं तो आपको सब अच्छा ही मिलेगा अगर आप शांती पाना चाहते हैं आपको शांती मिलेगी अगर आप समानता के बारे में सोचते हैं तो आपको भी समानता मिलेगी अगर आप सवारती हैं तो दूसरों के लिए हानिकारक सोचते हैं तो आपके आसपास का वातावरन नाकरात्मक उर्जा से घिर जाएगा आपके आस्वाद एक मजबूत परतिरोद बन जाता है तथा लोग इसे आपके चेहरे और हाभाव से पहचान जाएंगे तब के लिए अच्छा सोचोगे तो आपको भी सब अच्छा मिलेगा अभ्यास एक एक पेपर और कलम ले आपके नगरात्मक विचार लिखें जो आपको आपकी खुशी और सफलता से दूर करते हैं उधारन के लिए विफलता का डर, एसविकरिती का डर, इस्षर्या, क्रोध, वासना और आदी फिर विपरित और साकरात्मक के बारे में सोचो उधारन के लिए साहस के बारे में सोचें, प्रशंसा के बारे में सोचें, प्यार के बारे में सोचें, आदी जब तक आपका आवचेतन मन इसे सविकार नहीं करता, तब तक इसका अपिहास करते रहें कहो मैं शांती पुरुण हूँ, मैं प्यार करता हूँ, मैं परवाह करता हूँ, मैं सासी हूँ, मैं सक्सेस्खुल हूँ, मैं रिच हूँ, मैं खुश हूँ, मैं स्वस्थ हूँ जो कुछ भी आपको पसंद है उसे बताना जारी रखें आपके विचार दिन परती दिन बदल जाएंगे जागने के बाद और विस्तर पर जाने से पहले हर सुबह इसे दो मिनिट के लिए करें अध्याय तो अपनी आदतों को कैसे बदलें मनुष्य रोबोट की तरह हैं रोबोट को कम्प्यूटर प्रोग्राम से ओडर मिलता है इसी परकार मनुष्य को अवचितन मन के प्रोग्राम से आदेश मिलता है हम अपने अवचितन मन से आने वाले आदेश के अनुसार सोचते हैं महसूस करते हैं और कारे करते हैं हमारा दिमा इस तरह से प्रोग्राम किया जाता है कि यह हमेशा हमारे शरीर की उत्तर जीविका को सुनिश्चित करता है जो भी हमारे शरीर को अच्छा लगता है वे हमारे मस्तिश्क को भी अच्छा लगता है यदि आपका शरीर सुबह 10 बज़े तक सोने से अच्छा मैसूस करता है तो आपका मस्तिश्क आपसे कहेगा पर आपते हैं 10 बज़े तक सोई रहें सुबह जल्दी उठकर क्या करेंगे अगर आपका शरीर कहता है मैं दो और केक या आईस क्रिम क्यों नहीं खा रहा हूँ तो आपका मस्तिश्क कहेगा हाँ आगे बढ़ें इसी परकार हमने जो भी आदत विक्सित की है वह केवल हमारे शरीर और मस्तिश्क के अच्छा मैसूस के लिए है इस बंदन से बाहर निकलने के लिए आपको अवचेतन मन के आदेश का पालन नहीं करने के लिए द्रिटता से अपने सचेत दिमा को निर्देशित करने की आवशकता है प्रारम में यह थोड़ा मुश्किल हो सकता है हमारे शरीर और अवचेतन मन के एक मजबूत बंदन है वे एक बैल की तरह सचेत मन से आदेशों को मना कर सकते हैं इस जंगली बैल को नियंतरित करने के लिए आपको मजबूत द्रिट संकल्प के साथ अच्छी आदतों को विकास करना पड़ेगा किसी भी बुरी आदत को बदलने के लिए किसी को एक मजबूत इच्छा शक्ति की जरूरत होती है इच्छा शक्ति के बारे में अच्छी बात गया है कि इसे विक्सित किया जा सकता है चुक्कि आप पहले से ही अपने विचारों को बदलने के लिए सासी है इसलिए आपकी आद्तों को भी जल्दी बदला जा सकता है यह हैं बहुत समानना है कि नियमित रूप से कुछ भी दोराते समय लोग एरोचक महसूस करते हैं हर दिर एक ही काम करना केवल हमारे अवचेतन मन को गुलाम बना रहा है आपकी स्थिति, आपका आज का जीवन, आपकी वर्तमान स्थिति, आपकी पिछली आद्तों का परिणाम है सही कहा, यदि आप जो कुछ भी प्राप्ट कर चुके हैं उससे आप संतुष्ट नहीं है चाहे वेवेक्तिकत, वित्य या समाजिक स्थिति है तो आपको अपनी आद्तों को पूरी तरह से बदलना होगा अतीत में आपकी आद्तें और कारे आपकी वर्तमान स्थिति के लिए जिम्मेदार हैं जिसे आप वास्ता में पसंद नहीं करते हैं और आप बहतर होना चाहते हैं एक बहतर वित्तिय स्थिति, एक बहतर समाजिक स्थिति, एक स्वस्थ शरीर, एक अच्छा नजरिया रखें, एक अधिक शांती प्रूण मन, बहतर समझ, प्यार परिवार, यह हर किसी की आवशकता है आज से जो कुछ भी आपको पसंद नहीं है उसे करना बंद करें आपको आपकी प्रगर्ती से दूर ले जाने वाली हर वज़े को खतम करें तुरंत बंद करें मैंने लोगों को यह कहतो है देखा है कि मैं इसे नए साव से करना बंद करूँगा मैं इसे दिपावली से करना बंद करूँगा मैं इसे क्रिस्मस से करना बंद करूँगा और मैं इसे अपने जनन दिन के बाद करना बंद करूँगा पविश्य की तारिखों में जो चीजें थगित करने से आप कभी कुद को रोक नहीं पाएंगे विशेश कर अवसरों पर उठाये गई ऐसे संकल्प समाने रूप से विफल हो जाते हैं लोग इसे थोड़े समय तक ही निभा पाते हैं उनका अवचेतन मन उनके संकल्पों पर जीतते हैं क्या आपने कभी ऐसे संकल्प किये हैं यदि हाँ तो आप इसे जानते थे मेरा सुझाव है कि आपको आपकी प्रगती से दूर ले जाने वाली हर वज़य को खत्म करें तुरंत खत्म कर दें बुरी आदत को रोकने या चोंड़ी बहुती बुनियादी इच्छा ही आपके अवचेतन मन में एक छाप छोड़ देती है आपका मस्तिश्क इस जानकारी को इकठा करेगा और यदि आप बार बार एक बुरी आदत को कम करने या बुरी आदत छोंड़ के बारे में सोचते हैं आज नहीं तो कल वो आदत छूट ही जाएगी बुरी आदत को रोकने का एक और तरीका है यह भी है इसे तुरंद अच्छी आदत से बदल दें गुधारन के लिए यदि आप सुबह जल्दी नहीं उठ पाते हैं और अपना मुल्यवान समय को व्यर्थ कर देते हैं तो इस आदत को सुबह जिम जाने या कुछ योग का अभिहास करने के साथ बदले हैं यदि आप गुसैल व्यक्ति हैं और इस आदत को बदलना चाहते हैं तो इसे तुरंद गरीब लोगों को प्यार दें और उनकी सहायता करें कम से कम पालतु कुत्तिया बिल्ली से प्यार करने की कोशिश करें ताकि आपके दिल में प्यार की भावना उत्पन होए हमेशा उन स्थानों लोगों और परिस्थितियों से बचे जो आपकी बुरी आदतों की और खीचते हैं यदि आप अच्छे लोगों से घिरे रहते हैं तो आप अपने आप में अच्छी आदते विक्सित कर लेंगे बुरी आद्टों को अच्छी आद्टों में बदलने के लिए आपके पास एक शक्त कारण होना चाहिए अने था आपका वचेतन मन आपको अपनी बुरी आद्टों में फिर से खीच सकता है अध्याय दो अपने आप से पूछे कि कौन सी ऐसी बुरी आद्ट है जो आपको विकास के और बढ़ने से रोकती है उन आपको की सुची बनाएं जिने आप बदलना चाहते और उन्हें तुरंट छोड़ दे और अच्छे लोगों के साथ रहें अध्याय तिन पांच महतवपूर्ण आद्टें जो आपके जीवन को तुरंट बदल देंगी पहला सुबह जल्दी उठें यह अच्छी आद्टों में से एक है जिसे हर व्यक्ति को विक्सित करना चाहिए अपने नीमित जगने के समय से दो घंटे पहले जागना दो घंटे का बोनस है जिसका उप्योग आप किसी उदेशे के लिए कर सकते हैं प्रारंबिक सुबह परदूशन शोर से मुक्त है और प्राते काल में एक प्राकर्तिक दिव्यता है नमबर दो, ध्यान पर्तिग्या और कलपना करें द्यान, प्राते काल चिंतन करने से मस्टिष्क को शान्ती, धहर्य, तिवर्ता, एकागर्ता, शक्ति मिलती है और पूरा दिन सार्थक रहता है भगवान शिप पर ध्यान करें, कृष्णा पर ध्यान करें, यिशु मसी पर ध्यान करें, ओम का उच्चारण करें और अपनी आत्मा को भी ध्यान में लगाएं जिससे भी आपको अच्छा मैसूस होता है या जिस पर भी आपको विश्वास हो उस पर पांस से दस मिनट ध्यान दे परतिग्या एक ताजा और अच्छा दिन शुरू करने के लिए परतिग्या महतो पुरुन है जब आप सुवय में अच्छे विचारों के साथ स्वयम के लिए परतिग्या करते हैं तो यह आपके अवचेतन मन द्वारा सविकार किया जाता है अपने आप से कहो मैं सुन्दर हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं शांती पुरुन हूँ, मैं मजबूत हूँ, मैं सफल हूँ, मैं अमीर हूँ मैं दोस्ताना और सहयोगी हूँ और मैं इस दिन से सरवश्रेष्ट परदर्शन करने जा रहा हूँ हे भगवान, मुझे यह सुंदर जीवन देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद कल्पना, अपने जीवन के हर सपने की धीरे धीरे कल्पना करें कल्पना आपके मस्तेश्क में एक मजबूत छाब बनाती है जो आपकी प्रगती में मदद करती है और आपके जीवन लक्षों को प्राप्त करने में साहिता करेगी हर किसी के पास कई सपने हैं लेकिन हम में से कितने हमारे सपनों को पूरा कर पाते हैं हर कोई बहतर जीवन जीना चाहता है एक बहतर घर और कार खरीदना चाहता है वो स्वस्थ शरीर अधिक पर सिद्धी और अमीर बनना चाहता है कल्पना करें की आप सब कुछ पहले ही प्राप्ट कर चुके हैं ऐसा कहा जाता है कि जब आप अपने सपनों को कल्पनिक रूप से सोचते हैं तो आप उन्हें पूरा भी कर पाते हैं यदि आप अपने सपनों की कल्पना प्राते काल उठते समय या रातरी को सोते समय करते हैं तो आपका मस्तिश्क आपको आपकी सपने और आपके लक्षे तक पहुच रने के लिए प्रोग्राम हो जाता है नमबर तीन नियमित रूप से व्यायाम करें और स्वस्थ बोजन खाएं एक स्वस्थ शरीर के बिना आपके पास मौजूद सभी संपत्ती का कोई मोल नहीं तंदुरुस्थ स्वास्ता ही सबसे अच्छी संपत्ती है सुबह उठें और थोड़ा योग करें हिप होप, जिमनाश्टिक, तैराकी, वोलीवोल, क्रिकेट या फुटबोल खेलें यदि आप व्रिध हैं, बूड़े हैं और खेलने या व्यायाम करने में एसमर्थ हैं तो आप पास के पार्क या समुद्र टट पर 30 मिनट टहल सकते हैं व्यायाम से बहुत उर्जा मिलती हैं और आपके शरीर में हार्मोन का उत्पादन अच्छा होता है आपका पूरा दिन ताजा और उर्जावान रहता है गोर करें कि, आप क्या खाते हैं? और क्या खाने का प्रयत्न करते हैं? यदि आप अपने परलोबन के लिए खाते हैं तो आप अपने स्वास्ते को खराब कर सकते हैं सवस्थ पोश्टिक खादय परदार्तों को खाएं और साथ में काम के लिए आवश्यक उर्जा का उत्पादन हो अधिक मेवे, सबचिया, फल, अनाज और प्रोटीन और विटामिन समरिद खादय परदार्त खाएं भोजन आपके शरीर और मस्तिश को स्वस्थ बनाता है अच्छा भोजन खाने से आपका शरीर और मस्तिश को स्वस्थ रहता है अपने लक्षो को लिखें एक नोटबुक लें और अपने लक्षो को लिखें जब आप अपने लक्षो को लिखते हैं तो आपके दिमाग में कुछ होता है आप भागेशाली हैं कि आप अपने लक्षो को लिख रहे हैं 90% लोगों के पास कभी लक्षे नहीं है सताने परसेंट लोग अपने लक्षों को कभी नहीं लिखते केवल तीन परसेंट जो अपने लक्षों को लिखते हैं वे सफल होते हैं अपने लक्षों को लिखें और उस नोट बुक को अपनी जेब में रखें और हर दिन पढ़ें आप इसे अपने दरपन या दिवार पर भी पोश्ट कर सकते हैं ताकि आप इसे हर दिन देख सके और पढ़ सके प्रात्मिक्ता और समय सिमा निर्धारित करें आपने अभी तक अपने लक्षों को लिखा है यदि आपके पास लगबग पांच या दस महत्व पूरून लक्षे हैं तो अपने लक्षों के लिए प्रात्मिक्ता निर्धारित करें आपके कौन से लक्षे में बहुत महत्व पूरून है कलम के साथ एक सरकल बनाएं और पहले उस लक्षे पर काम करें फिर एक एक करके आप काम कर सकते हैं पर तेक लक्षे के लिए एक सीमा निर्धारित करें और उसे समय पर ही खतम करें चिंता नय करें अगर आप समय सीमा पर अपने लक्षों को प्राप्त नहीं कर पाए तो आप एक अलग समय सीमा के साथ एक और लक्षय निर्धारित कर सकते हैं यदि आप अपना लक्षय पर आप नहीं कर सकते हैं तो अधिक शक्ति के साथ फिर से विशलेशन करें और काम करें उपरक्त सभी पांच आत्तों को लिखें और इन्हें द्रिड निश्चे के साथ इनका पालन करें अध्याए चार लक्षों को कैसे निश्चे करें मेरा सुझाओ है कि आप अपने जीवन के चार महत्र पूर्ण शेत्रों के लिए लक्षे निर्धारित करें पहला वित्य लक्षे दूसरा परिवारिक लक्षे तीसरा स्वास्थे लक्षे नमबर चार समाज और देश लक्षे एक वित्य लक्षे निर्धारित करें अपने जीवन के लिए एक वित्य लक्षे निर्धारित करें दो साल या पांस साल जहां तक आप पहुचना चाहते हैं, आप कितना पैसा कमाना चाहते हैं, कितनी समगरी का उपयोग होगा, उन्हें प्राप्त करने की आपकी क्या योजनाये हैं, परतेक चरण लिखें, एक परिवारिक लक्षे निधारित करें, परिवार सुन्दर होते ह अपनों उनके लक्षों को समझे, उन्हें प्राप्त करने के लिए मिलकर काम करें, एक शांती पुरुण और दयालू परिवार सबसे अच्छा नैतिक शक्ती है, एक स्वास्ते लक्षे नितारित करें, हर किसी के लिए स्वास्ते महतो पुरुण है, यदि आप मोटापे से ग गरस्त हैं, तो खराब भोजन खाना बंद करें, और तुरंत व्यायाम करना शुरू करें, यदि आप आज से ही व्यायाम करना शुरू करें, यदि आप सुंदर मास वेशियों और एक पतला शरीर चाहते हैं, अपने स्वास्ते लक्षे के लिए भी समय सीमा निर्धारित कर अपने स्वास्थे लक्षे को प्राप्त करने के लिए अथक रूप से काम करें जब आप इच्छा अनुसार शरीर प्राप्त करेंगे आप बहुत खुश होंगे समाज या देश के लिए लक्षे निर्धारित करें हर कोई अच्छे समाज या अच्छे देश के लिए जिम्मेदार है अपने समाज के लिए कुछ लक्षे दिर्धारित करें या अपने देश के नागरित के उत्थान को दिर्धारित करें सवारती ने हो या ऐसा ने करें जिससे आपके पास समाज और देश के लिए समय ना हो कुछ समय बचाएं कुछ NGO या एक धार्मिक संस्थान में शामिल हो और गरीबों और जरूरत मंदों की सेवा करें विशेशा दिकार प्राप्त करने में साहिता करें मुझे पुरा यकीन है आप अपने दिल से संतुष्टी और कुछ खुशी मैसूस करेंगे जब आप अपने चहरे पे मुस्काम देखते हैं तो आप दिल को असली खुशी से भर देते हैं जिसे आपने कभी अनुभव नहीं किया होगा एक बार कोशिश करें आप इसे स्वैम ग्यात कर लेंगे एक नोटबुक ले चार कोलम और पांच पंग्तियां बनाएं और उपर दिये गे चार शेत्रों में अपने लक्षे को लिखें परतेक लक्षे के लिए पांच चरौनों की योजना बनाएं करमश अपनी योजनाओं का निश्पादन करें परतेक लक्षे के लिए प्रात्मिक्ता निर्धारित करें अध्याय पांच जो कुछ भी आप पाना चाहते हैं उससे आकरशित कैसे होई भरमांड में वह सब कुछ है जो आप चाहते हैं आप अपनी इच्छा शक्ती के साथ जो कुछ भी चाहते हैं उसे आकरशित कर सकते हैं आपको बस इतना करना है कि आपको आपके मस्तिश को फिर से प्रोग्राम करना होगा अपना चरित्र ऐसा बनाएए कि जहां भी आप जाएं आपको हमेशा सम्मान, स्वागत और आदर मिले कुछ नियम है पहला नियम पूछना लोग दूसरे से एक दूसरे से पूछने में संकोच करते हैं यदि आप पूछते हैं तो केवल दो उत्तर हां या नहीं हो सकते हैं अगर वो नहीं कहते हैं तो आपके पास काफी विकल्प है अगर हां कहते हैं तो यह ठीक है दूसरा नियम दूसरों की इस रहना करना आजकल हर जगह सब एक दूसरे पर दोश डालते रहते हैं लोग एक दूसरे को दोश देते हैं वे राजनेताओं को दोश देते हैं और वे देश को दोश देते हैं शिश्टम को दोश देते हैं और चारों और सब को दोश देते हैं यह मत सोचो के केवल आप ही अच्छे और सही हैं और बाकी सब गलत और बुरे हैं। सब में कुछ ने कुछ अनोखा होता है। दूसरे के अनोखेपन को ढूंडे और सरहाना करें। लोगों को सविकार करें और उनकी प्रशंसा करें। दूसरों को आपके साथ सहच महसूस कराएं और उनकी भावनाओं, विचारों और कारों का सम्मान करें। तीसरा नियम लोगों के अनकूल रहें। आप सब कुछ अकेले प्राप्त नहीं कर सकते। आपको अपने आसपास आपकी साहता करने वाले लोगों की जरूरत होती है। समान विचारधारा वाले लोगों के साथ नेटवर्क और अपनी अच्छी चीजे उनके साथ सांजा करें। वे अपनी अच्छी चीजे आपके साथ सांजा करेंगे। चोथा नियम, कभी हार ना माने, पहली बार में किसी को सफलता नहीं मिलती, विफलता अध्यन का चिन्न है, विफलता के बाद आप हमेशा कुछ नया सीखते हैं, हर विफलता को सफलता का पड़ाव बनाएं, कड़ी मेहनत करें, अपनी गलते को सही करें, और आप चीतेंगे, और सब कुछ प्राप्त कर लेंगे, जो आप चाहते हैं, पाचवा नियम, प्रातना मददगार होती है, प्रातना आपके दिमाग और अतिरिक्त चेतना के बीच संबंध है, सारो भोमिक शक्ती, आपको हर वो वस्तु देना चाहती है, जिसे आप पाने की इच्छा रखते ह आप कभी भगवान, सर्वशक्तिमान या अतिरिक्त चेतना की सारो भोमिक शक्ती से जुड़े नहीं है, खुद को उस अतिरिक्त शक्ती से चोड़ने का प्रयास करें, बहुत तायत, शान्ती, सफलता, सोंदर रहें और सब कुछ आपके उपर बोचार के लिए तैयार है, जीवन में जो चीजे आप चाहते हैं, उनकी एक सूची बनाएं, करमश योजना करें, मैं किस से सला लेनी है, क्या कारे करना है, कारे कब समाप्त करना है, और उनका पालन करें, क्या आप संसार के सबसे अमीर व्यक्ति बनना चाहते हैं? मैंने अपने जीवन में कई करीब लोगों को देखा है, कुछ लोग बहुत करीब हैं कि उनके पास केवल पैसा है, कुछ विचारों से गरीब हैं, और कुछ संबंदों में गरीब हैं, दुनिया का सबसे अमीर आदमी वह है, जो अपने जीवन से संतुष्ट है, मैं पैसे आप भोतिक संपती के खिलाफ नहीं हूँ लेकिन पैसे की तलाश में लोग अपने अच्छे रिष्टे, अच्छे दोस्त और अपने आसपास के अच्छे लोगों को खो देते हैं असली खजाना हमारे महान विचारों में है, यह एक सुनेरी खदान है, जब आप अपने विचारों की खदान को गहरा खोद लेंगे तो आप से यह सुनेरी संपती कोई नहीं चुरा सकता, कोई आयकर या परवर्तन उस पर नियंतरन नहीं ले सकता है, आपको रातों की नीद होने की जरूरत नहीं है, महान विचार और संतुष्ट जीवन ही आपका असली खजाना है, महान समराट अलेकजेंडर जब भारत में परवेश किया, उसने एक आधा नगन आदमी को देखा, जिसके कपड़े फटे हुए थे और वैं सिंदू घाटी के किनारे शम्शान में बैठा था और गाने गुन गुना रहा था, अलेकजेंडर अश्चारे जनिक रह गई, एक ऐसे व्यक्ति को देखके जिसके कपड़े फटे हुए हैं और नय उसके पास गोड़ा गाड़ी है और ना ही कपड़े, लेकिन वैं फिर भी खुश और संतुष्ट था, उसने उस आदमी से पूछा, आप इतनी खराब स्थिती में इतनी संतुष्टी और खुश कैसे हो सकते हैं, आपके पास पहनने के लिए एक अच्छा कपड़ा भी नहीं है, आदमी ने जवाब दिया, मेरे पास सब कुछ है जो मैं चाहता हूँ, खुशी, धन और मुझे जो कुछ च समराठ हूँ, मैं महान समराठ हूँ, मैंने कई देशों पर विजय प्राप्त की है, और मेरे पास बहुत सारी संपतियां, खुबसूरत लड़कियां, सोने, हीरे, घोडे और कई कीमिती पत्थर हैं, लेकिन मैं अभी तक खुश नहीं हूँ, जब मैं पूरी दुनिया को ज से आपको सारी संपति मिल गई है, लेकिन वास्तविक धन एक संतुष्ट जीवन है, जो आप कभी प्राप्त नहीं कर पाएंगे, आप कितने गरीब आदमी हैं, मुझे यकीन है कि आप इस जीवन में कभी भी खुश नहीं होंगे, यदि आप खुश रहना चाहते हैं, तो बस अपने सभी कवच और हतियार फैक दे और मेरे बगल में आकर आराम करें, मेरे गीतों में भगवान के नाम को सुनो, मैं वचन देता हूँगी, आप खुश होंगे, अलेकजंडर आदमी पर मुश्कुराया और चला गया, जैसा कि आदमी ने कहा था, वह कभी वापस नह आया, वह युद में पराजित हो गया था और अपने पूरे जीवन में कभी भी खुश और संतुष्ट हुए बिना ही मर गया, क्या ऐसा जीवन भी आप चाहते हैं, पैसा हर चीज नहीं खरी सकता है, ऐसी कई चीजे हैं जो पैसा नहीं खरी सकता, एक शांती पुरुन संतुष्ट रहें, खुश रहें और जरूरत मंदों के साथ अपनी संपती को सांजा करें, मैं वादा करता हूँ कि आप अमीर बन जाएंगे, जो कुछ भी आप सांजा करते हैं, वह गुणा होकर आपको योगिक ब्याज के साथ वापस मिल जाता है, अपनी आखे बंद करे और सोचे कि आपको खुश होने के लिए कितना पैसा चाहिए, सोचो, क्या आप अपने आज में खुश रहना चाहते हैं, या पविश्य में खुश रहना चाहते हैं, जिसके बारे में कोई नहीं जानता हमारे पास अब सब कुछ है जिसे हमने अतीत में चुना था, सही विकल्प चुनना जीवन का सबसे महतपुर्ण कारक है, आम तोर पर हम कई गलत चुनाव करते हैं और बाद में पश्ताते हैं, ऐसे विकल्प चुनिए जो परशंसनिय हो, ऐसे विकल्प जो आपके जीवन क सतर बढ़ा दे, हमारी इच्छाएं समय समय पर बदलती हैं, हम पांस साल की उमर में क्या चाहते थे, खिलोना या गेंद खेलने के लिए, आइस क्रीम खाने के लिए 15 साल की उमर में, 15 साल की उमर में एक साइकल, 20 साल की उमर में एक खूबसूरत लड़की मित्र या लड़ जीवन एक रास्ता है और इसमें कई उतार चड़ाव आते हैं एक अच्छा विकल्ब चुनना ज्यादातर लोगों के लिए कठिन रहा है इस समय में आपको एक अच्छे सलाकार और माश्टर की आवशकता होती है इस धर्ती पर कई महान लोग रहते हैं उनके जीवन से हमें प पूर्ण है उस शेत्र का नेनले जिसमें आप जाना चाहते हैं या करियर बनाना चाहते हैं उस शेत्र के शिर्ष दस महान लोगों को चाने उनकी जीवनी को पढ़ें और पता लगाएं कि उच्छ तरिये मुकाम तक पहुचने के लिए उन्होंने क्या क्या किया बस उनके रास्ते का पालन करें सफलता की गरंटी है अध्याय आठ अपने ब्लूप्रिंट बदले हमें से परते को मांसिक रूप से ब्लूप्रिंट बना चुके हैं कि हम कौन है यह योजना हमारी खुद की रचना नहीं है यह ब्लूप्रिंट वो है जो हमारे आसपास के लोगों की वजय से बनी और हमने मांसिक रूप से उसे सविकार भी कर लिया है अगर आपके आसपास के लोग आपसे कहते हैं कि आप मोटे हैं आप उसे सविकार करेंगे और उसके बारे में सोच कर चिंतित हो जाएंगे अगर वे लोग आपसे कहते हैं कि आप पतले हैं आप उसे सवि करेंगे और उसके बारे में सोच कर चिंतित हो जाएंगे अगर वे कहते हैं कि आप सुन्दर नहीं है तो आप उसके बारे में सोचते हैं और अपने मस्तिश को प्रभावित करते हैं कि मैं सुन्दर नहीं हूं हम अपने बच्पन से ही हम अपनी वास्तविक्ता को नहीं समझ पाते की हम कौन हैं, हमारे विचार और मानेता हमारे आसपास के लोगों, परिवार, मित्र, रिष्टेदार और समाज की वजए से बनी है, यह मानेता हमारी वास्तविक्ता के मद्दे हमेशा बादा रही है, यदि आप अपना जीवन बदलना चाहते हैं, तो इस मानेता को वह एक बड़ी चटान से टकराई और बुरी तरह से घायल हो गई वो बच्चे को जनम देते ही मर गई शेर का बच्चा बगरियों के जुंड में बड़ा हुआ वह बगरी की तरह घास खाने लगा बगरी की तरह चलने लगा वह अपने आपको बगरी समझने लगा एक बगरी से पूछा अरे क्या तुम जानते हो कि तुम कौन हो तुम एक शेर हो और तुम बकरियों के साथ क्या कर रहे हो बच्चे ने जवाब दिया क्या तुम पागल हो गए हो मैं शेर नहीं हूँ मैं एक पकरी हूँ शेर ने उस बच्चे को अपनी साथ नदी के पाथ चलने के ल बच्चा शेर के पीछे पीछे चला गया, शेर ने उसे अपनी परच्छाई पानी में देखने के लिए कहा, जैसे ही उसने पानी में देखा, वे पानी में शेर का चेहरा देख के डर गया, शेर ने पूछा, क्या अब तुम मेरे पे भरोसा करते हो, तुम शेर हो, तुम ये खोजने के लिए गहरे जंगल में चला गया यह हम मेंसे कई की कहानी है हम सब समाज में रह रहे हैं जहां हम अपनी वास्तविक्ता पहचान को खो दी है हमारा व्यक्तिता और अन्य लोगों की राय से बन गया है यदि आप अपना जीवन बदलना चाहते हैं तो इस मानेता को बदले, मानेता को बदलो और जीवन बदलो एक पेपर पर अपने जीवन के सपनों को लिखे उन लोगों और चीजों को ढूंडे जो आपको आपके लक्षे से दूर कर रहे हैं उन लोगों और स्थानों को हटा दे जो आपको नकरातमकता बनाते हैं आपकी वास्तविक्ता को लेकर अपने आस पास के लोगों को बदलो अध्याय नोव आप स्वयम को और अपनी वास्तविक शक्तियों को जाने हम खुद को लिंक चाती धर्म, शिक्षा, समाजिक स्थिती और आर्थिक स्थिती के साथ पहचानते हैं हमारी वास्तविक पहचान यह है कि हम इंसान हैं हम सभी एक ही दिवयता का हिस्सा है दिवय सरवच शक्ति है जो हर जीव में मौझूद है हम उस महान शक्ति को भूल गए है जिसने हमें बनाया है दिवयता हम में है और हम भी परमेश्वर, सूर्य दर्शी और सरवशक्ति मान है विश्वास करना मुश्किल हो सकता है लेकिन जैसे जैसे आप अध्यात्मिक रूप से प्रगति करते हैं आप इसका अनुभव करते हैं हिंदु धर्म में प्राचिन शास्त्रों में चार वेदे हैं परते के वेद में महावाक्य है, नामक एक महान वाक्य है ये चार वेदु का सार है, कोर और बहुत मैतपून संदेश जो हजारों साल पहले बड़े रिश्यो द्वारा प्रगत हुआ था वे सच हैं, मैं आपको वेज्यानिक रूप से समझा सकता हूँ उन चार महा कावे के नुसार हम समझ सकतेगी हम कौन है पहला मैं सत्य हूँ, जागरुता सत्य है, तुम वे हो, यह आतम ब्रह्मा है यही हमारी असली प्रकत्पी है, जिस शन हम इसे समझ जाएंगे और दिल से अपना लेंगे, हमारा जीवन बदल जाएगा हम सारो भोमिक सत्य और भवय चेतना के अलावा कुछ नहीं है जंगाओं, नदियों, एक आदमी या शेर, इस प्रमांड में सब कुछ प्रमानों और उपमितिय कण से बना है केवल अनुपात अलग है, भारतियों ने हजारों सालों से अपनी महान अध्यात्मिक शक्तियों और अंतर ज्यान के साथ यह सत्य प्रगट किया है, जो चार वेदों के महकावय में लिखा है वही सरवच शक्ति और सत्य हम सब में मौजूद है जिस शन हम इसे अपनाते हैं और सत्य से जूजते हैं, हमारा जीवन मूल रूप से बदल जाता है ध्यान करना सीखें और भगवान, सच्चाई, सरवशक्ति मान, भवय चेतना से आप जुड़ें अध्याय दस, आकरशन और करम के सिधान्त हर कोई इन दिनों आकरशन के सिधान्त के बात कर रहा है इस परमांड में जो कुछ भी उपलब है, हम उन सब को अपनी और आकरशित कर सकते हैं ऐसा करने के कई तरीके हैं लोग भोतिक संपती या संसारिक चीजों को आकरशित करने के तरीके के बारे में अधिकतर बात करते हैं पैसे कैसे आकरशित करें, परसिद्धी कैसे आकरशित करें, कारों और बंगलों और सोनों या हीरे को कैसे आकरशित करें, यदि आप स्वैम को सक्ते से जोडते हैं, यदि आप धर्मी हैं, तो आपको कुछ भी आकरशित करने की आवशकता नहीं है, सारो भौमिक सरवच शक् भगवान सर्वशक्तिमान से अच्छी तरह से जुड़े हुए हैं आपको एक और सिधान्त समझना चाहिए इस धर्थी का बहुत ही बुनियादी सिधान्त जिसे हम भारत में करम सिधान्त कहते हैं यहां हमारे सभी कार्यों का प्रेणाम मिलता है कोई भी इस सिधान्त को बदल नहीं सकता है यदि आप कुछ अच्छा करते हैं आपके साथ भी अच्छा होगा यदि आप दूसरों के लिए कुछ बुरा करते हैं आपके साथ भी बुरा होगा यदि आप गलत तरीके से कार चल तो आपको अच्छी मास पेशियों और सुन्दर शरीर प्राप्त होता है। यदि आप सवारती हैं तो आप अपने आसपास के सभी लोगों को खो देते हैं। यदि आप नी स्वार्त हैं तो आप अपने आसपास के बहुत से प्यार करने वाले लोगों को प्राप्त करते हैं। यह करम सिधान्त हैं, हमारे सभी कार्यों को परिणाम से सम्मानित किया जाता है। चतुराई से सच्चाई और प्यार से काम करें आपका जीवन हमेशा के लिए बदल जाएगा अतीत में किये गए सभी बुरे करमों और आपके इस समय के बुरे जीवन को लिखें जो आप अनुभव कर रहे हैं उन सभी बुरी चीजों को खत्म करें और उन्हें कुछ अच्छे कारों के साथ बदले अध्याई ग्यारा कोई भी आपके विकास और सफलता को रोक नहीं सकता यदि आपने उपरक्त सभी नियमों का गंभीरता से पालन किया है तो कोई भी आपके द्वारा दर्ज किये के किसी भी शेत्र में विरिद्धी या सफलता को रोक नहीं सकता है मुझे यकीन है कि मैं वादा करता हूँ मैं कसम खा के कह सकता हूँ कि आप सफल होंगे आप जो कुछ भी चाहते हैं उसे प्राप्त कर सकते है कोई भी आपको स्वस्थ होने से रोक नहीं सकता है कोई भी आपको अमीर बनने से रोक नहीं सकता है कोई भी आपको परसित होने से रोक नहीं सकता है कोई भी आपको शक्ती और उच्चा दर्जा पाने से रोक नहीं सकता है इस पुस्तक को बार-बार पढ़े जब तक कि ये सफलता पाने की विदियां आपकी आदत नय बन जाए और जब तक वे आपके रक्त, हटी और अवचेतन मन का हिस्सा नय बन जाए एक पेपर पर सभी महतवपुरुन बिंदों को नोट करें और इसे अपनी मेच पर रखें रोज सुबह जाते और रात को सोते समय हर दिन उन बिंदों को पढ़ें शुरुवात में इने पालन करना मुश्किल हो सकता है लेकिन आप जल्द ही इसके आदी हो जाएंगे एक बार जब आप अपना जीवन बदल लेंगे तो आप सभी लाभों का आनंद लेंगे आप संतूष्ट हो जाएंगे आप खुश और शांति पूरुन रहेंगे आप आनंद पूरुन और आनंद में रहेंगे जो भी आप प्राप्त करना चाहते हैं आप उसकी और आकरशित होने लगेंगे आप स्वैम पर विश्वास नहीं करेंगे लेकिन यह सच है आप एक मानव चुम्बक बन जाएंगे आप अपने जियोन में इन सिधानतों को लागो करके जियोन में जो कुछ भी चाहते हैं उसे प्राप्त कर सकते हैं इन ग्यारे अध्याओं से आपने जो भी ग्यारे मैतो पुरुन बाते सीखी हैं उन्हें लिखें कोई भी तीन बिंदो को आप तुरंट अपना सकते हैं उन्हें अपनाएं और उस पर तुरंट काम करें